अपडेट में हम बात करेंगे बिहार के लिए चलने वाली और बिहार से चलने वाली दो ट्रेनों के एक्सटेंशन के बारे में। रेलवे की तरफ से इस ट्रेनों का संचालन में एक्सटेंशन किया गया है, जिसका सुविधा आज से पैसेंजरों को दोबारा मिलना चालू होगा। इस वीडियो को शुरू करते हैं, उससे पहले हमारे चैनल को नहीं किए सब्सक्राइब तो कर लें। रेलवे की तरफ से नोटिफिकेशन जारी करते हुए बताया गया कि दो ट्रेनों को बिहार से एक्सटेंशन किया गया है, जिसमें कि पहली ट्रेन पटना से सिकंदराबाद के बीच चलने वाली पटना सिकंदराबाद साप्ताहिक स्पेशल ट्रेन, इसके अलावे हैदराबाद तक जाने वाली हैदराबाद पटना के अलावे एक और ट्रेन का एक्सटेंशन रेलवे ने एक्सटेंशन के रूप में देने का फैसला किया है, जिसमें कि सिकंदराबाद पटना स्पेशल ट्रेन भी अब सितंबर महीने तक चलेगी। दोनों ही ट्रेनों का संचालन 27 सितंबर तक रेलवे ने करने का फैसला लिया है, जिसमें कि यह दोनों ट्रेनों के टाइम टेबल पहले की तरह रहेंगे और रूट में भी कोई परिवर्तन नहीं किया गया है। पटना से यह ट्रेन निर्धारित समय तीन बजे दोपहर में खुलेगी और खुलने के बाद यह ट्रेन जहानाबाद गया होते हुए कोडरमा, नेताजी सुभाष चंद्र बोस गोमो जंक्शन के रास्ते बोकारो स्टील सिटी, रांची, हाटिया, राउरकेला, झारसुगुड़ा के रास्ते यह ट्रेन चलेगी, जहां पर कि सिकंदराबाद यह ट्रेन तीसरे दिन तीन बजकर तीस मिनट पर सुबह में पहुंचेगी। 1871 किलोमीटर का सफ़र यह ट्रेन तय करेगी और कई बड़े रेलवे स्टेशन के रास्ते यह ट्रेन चलेगी। दोनों ही दिशाओं में इस ट्रेन का रेलवे ने एक्सटेंशन करने का फैसला लिया है, जो कि एक बड़ी अपडेट है। इसके अलावा दूसरी दिशा में पटना के लिए चलने वाली पटना स्पेशल फेयर ट्रेन, जो कि हैदराबाद से चलती है, ट्रेन नंबर 07255 के साथ इस ट्रेन का भी रेलवे ने एक्सटेंशन करने का फैसला लिया है। इस ट्रेन के अलावा पटना के लिए चलने वाली सिकंदराबाद जंक्शन से Secunderabad Patna special fare train भी ट्रेन नंबर 07256 के साथ एक्सटेंड की गई है। आने वाले नए वीडियो अपडेट में बात करेंगे अन्य ट्रेनों के अपडेट के बारे में। फिलहाल यह वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताएं और इस वीडियो को शेयर करें लेटेस्ट वीडियो अपडेट के लिए।